फिल्म दकश्मीर फाइल्ज एक बार फिर से चर्चाओं में आ गई है फिल्म डारेक्टर विवेक अग्मिहोत्री और आक्टर अनुपम खेर की ये फिल्म जब बड़े पर रिलीज हुई थी तब इस फिल्म पर नफरत फैलाने का आरोप लगा था आज की इस खास विडियो में हम आपको उन फिल्मों के बारे में बताने वाले हैं जिन पर नफरत फैलाने और धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगा है इस लिस्ट में एक ऐसी भी फिल्म शामिल है जो बॉक्स आफिस पर सूपर हिट साबित हुई थी तो चलिए देखते हैं ये पूरी लिस्ट जिसमें कई हैरान कर देने वाले नाम शामिल है साउट स्टार थलापित विजय की फिल्म बीस्ट को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया था मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म में दिखाए गए टेरर अंगल से कहीं देश नाराज हुए थे इंडिया के कुछ इलाकों में इस फिल्म का विरोध भी हुआ था काली इस फिल्म का जब पोस्टर रिलीज हुआ था तब इसको लेकर काफी विरोध हुआ था इस फिल्म के पोस्टर में मा काली को सिगरिट पीते हुए दिखाया गया था इस फिल्म पर धार्मिक भावनाओ को आहत करने का आरोप लगा था पीके आमिर खान की फिल्म पीके पर धार्मिक भावनाओं को थेस पहुचाने के आरोप लगे हैं इस फिल्म के कई ऐसे सीन्स थे जिसे देखने के बाद लोग भड़क गए थे वाई आई किल्ड गांधी महात्मा गांधी हत्याकांट से जुड़ी ये फिल्म भी इस लिस्ट में शामिल है इस फिल्म को रोकने के लिए कोट तक बात पहुच गई थी इस फिल्म पर नफरत फैलाने का आरोप लगा था तांडव वेब सीरीज तांडव काफी विवादू में फस गई थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस फिल्म पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने और प्रधान मंत्री पद की छवी खराब करने के आरोप लगे थे खुदा हाफिस टू विद्युद जमवाल की फिल्म खुदा हाफिस टू का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है इस फिल्म पर भी धार्मिक भावनाओं को आहत करने के आरोप लगे थे इसके बाद फिल्म मेकर्ज ने माफी भी मांगी थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक वेब सीरीज असूटिबल बॉई पर लव जिहाद को बढ़ावा और धार्मिक भावनाओं को ठेज पहुचाने के आरोप लगे थे जिसके बाद इस फिल्म को लेकर खूब विरोध हुआ था अनुपम खेर की दकश्मीर फाइल्स पर नफरत फैलाने का आरोप लगा था इस फिल्म के रिलीज होने के बाद से इसका विरोध हो रहा था अभी हाल ही में इसराइली फिल्म मेकर नवाद लापिड ने इस फिल्म को प्रोपगेंडा बताया है